हेलो, नमस्ते। आज मैं एक नई रेसिपी के साथ फिर आ गई हूँ। आज हम बनाएँगे कुछ अलग तरीके से ब्रेड की नाश्ता। ब्रेड का तो बहुत तरीका नाश्ता बनते हैं, लेकिन आज हम कुछ अलग तरीके से नाश्ता बनाएँगे ब्रेड की। चलिए, आप ये ब्रेड, ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, लेकिन मैं वाइट ब्रेड ले रही हूँ। ये सैंडविच का ब्रेड है और इसको अच्छे से पानी से इस तरह से भिगा के इसको छोड़ देंगे दो तीन मिनट के लिए। चलो स्टफिंग करने के लिए रेडी करते हैं। मैंने ये छोटी साइज़ की आलू कद्दूकस किया हुआ है और इसको यहाँ पर दो तीन बार अच्छे से धो लेंगे। इसको अच्छे से निचोड़ के लेनी है, हमें ज़्यादा पानी पानी करके नहीं लेनी है। इस तरह से ये देखिए धो के रेडी हो गए, मेरा तीन बार धो लिया। अभी हम यहाँ पर बॉल में डाल देंगे। और मैंने ये दो साइज़ छोटी साइज़ की प्याज लिया है, इसको लंबी लंबी पतली करके कटी हुई है, यहाँ पर डाल देंगे इस तरह से। और स्पाइसी के लिए मैंने यहाँ पर हरी मिर्च लिया है तीन चार, इसको भी छोटे छोटे पीसेस में कट किया है। और ये हरी फ्रेश पत्ता धनिया का ये भी डाल दे रही हूँ मैं यहाँ पर। अभी हम यहाँ पर डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद ये प्याज और आलू पानी रिलीज़ कर देंगे। हमें इस मिक्सर पे थोड़ी सी भी पानी यूज़ नहीं करनी है। इस तरह से मिक्स करके यहाँ पर हमें छोड़ देनी है दो मिनट के लिए। तब तक ये पानी रिलीज़ कर लेंगे प्याज और आलू। चलिए अभी हम ब्रेड पे जाते हैं देखने के लिए कैसे बन के रेडी हो गई है। ये देखिए इतनी फुली सी हो गई है, पानी सब सोख लिया इसने। अब इसको अच्छे से इस तरह से निचोड़ देंगे, जितना सके इसको निचोड़ना है, पानी ज़्यादा रहने नहीं देनी है। इस तरह से निचोड़ के हम यहाँ पर डाल दिया। अभी हम यहाँ पर डाल देंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। आप इस जगह पे चावल के आटा भी ले सकते हैं, बेसन भी ले सकते हैं। और मैं यहाँ पर डाल रही हूँ चाट मसाला हाफ चम्मच और रेड चिली पाउडर। और हम यहाँ पर डाल देंगे काली मिर्च पाउडर और चिली फ्लेक्स। मैं थोड़ा स्पाइसी बना रही हूँ, चटपटा सा। आप बच्चों को खिला रहे तो स्पाइसी थोड़ा कम कर दीजिए। और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इस तरह से बन के रेडी होते हैं। और थोड़े से हाथ में तेल लगानी है और इसको इस तरह से शेप देनी है। ये देखिए, ज़्यादा मोटा भी नहीं, ज़्यादा पतला भी नहीं, इस तरह से बनाएंगे। सब इस तरह से बना के रेडी कर लेंगे। और तेल गरम करने के लिए रखी हुई है यहाँ पे मैंने, हाई हीट गरम हो गया है अभी। इसको मीडियम फ्लेम करके एक एक पीस डाल देंगे।
ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं बनानी है क्योंकि हम यहाँ पर कच्चे आलू का यूज़ किया हुआ है। इसलिए जब ये डालने के बाद पाँच मिनट तक आपको मीडियम फ्लेम पे पकाने होंगे। दो साइड से आराम से पकाने होंगे। ज़्यादा से ज़्यादा फाइव सिक्स मिनट लगेंगे ये पकने के लिए। और हम ऊपर से इस तरह से तेल, गरम तेल डाल देने से ऊपर में भी जल्दी सेक जाएँगे। इस तरह से। अभी दो मिनट तक हमें एक साइड में पकानी है और दो तीन मिनट एक साइड से पकानी है। तो हमें लगभग पाँच छः मिनट में बन के तैयार हो जाएँगे हमारे ब्रेकफास्ट। ये देखिए, दो मिनट, तीन मिनट हो गई है अभी और मैं इसे करके उलट पुलट कर दे रही हूँ। और इतनी फुल्ली फुल्ली सी बनी रेडी हुई है, अंदर तक पक रही है ये अच्छे से। ये बहुत जल्दी बन जाती है ये रेसिपी, ज़्यादा टाइम नहीं लगती, बस एक आलू कद्दूकस करो, दो तीन ब्रेड भिगा के बस मिक्सर बना लीजिए और जल्दी से जल्दी बन के तैयार। ज़्यादा से ज़्यादा आपको 10 मिनट में आपका नाश्ता रेडी हो जाएँगे, सुबह का ब्रेकफास्ट के टाइम में भी और शाम की चाय की टाइम में भी। बहुत जल्दी बनने वाला रेसिपी है ये। और देखिए कितने क्रंची बन के रेडी हो गई है ये देखिए। और इसी तेल में हम जो बची हुई है बनाया उसको भी यहाँ पर डाल देंगे। ब्रेड तो सभी का घर में रहते हैं, हमेशा रहता है घर पे ही ब्रेड और आलू भी। हमें बाहर से कुछ लाने के लिए ज़रूरत नहीं है, घर पे हर चीज़ मिल जाते हैं। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, इस तरह से बना के खाइए और बच्चों को टमाटो के केचप के साथ में दे दीजिए और आप चाय के साथ में भी ले सकते हैं। एक बार आप ज़रूर खाइए बना के और आपको कैसे लगी ये मेरी रेसिपी प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। नई वीडियो के साथ फिर मैं आऊँगी।